लाइफ में आज के ज़्यादा इतना कभी मैंने नर्वस नहीं हुआ जितना मैं आज के दिन हुआ, क्योंकि आज है मेरा ताइक्वांडो का टेस्ट डे। और ताइक्वांडो करते हुए मुझे लगभग डेढ़ साल हो गए हैं, लेकिन आज तक कभी टेस्ट के दिन नर्वस नहीं हुआ जितना कि आज मैं हो रहा हूँ। उसका कारण ये है कि जनरली क्या होता है कि जब आप दो दो महीने आप ट्रेनिंग पे जाते हो, दो महीने के बाद आप टेस्ट लेते हैं, तो दो महीने के बाद इस बार मेरा थोड़ा तबीयत ख़राब हो गया था, सर्दी हो गया था, तो मैंने दस पंद्रह दिन क्लास नहीं लिया था। जब मैंने क्लास नहीं लिया था तो मेरा अटेंडेंस थोड़ा कम था, तो मैंने सोच लिया था कि चलो इस बार मैं टेस्ट नहीं दूंगा, वो चीज़ ओके, अगले एक साल FAIL हो जाएंगे, अगले पिछले वाले क्लास में दोबारा रिपीट मार देंगे, जड़ मेरा मजबूत हो जाएगा, यही सोच के हमने कहा चलो कोई बात नहीं। फिर मैंने बाद में देखा मेरा अटेंडेंस तो ठीक ठाक था, मतलब अगर टेस्ट में बैठना हो तो अगर आपको तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी चाहिए होता है। नंबर वन कि आपके पास नंबर ऑफ़ अटेंडेंस सही होना चाहिए, नंबर दो आपके पास जितने भी स्टेमिना और जो टास्क देते हैं वो आपको पूरा कर आना चाहिए, नंबर तीन होना चाहिए आपको जो फॉर्म कराते हैं, जो डांस वाला फॉर्म होता है वो फॉर्म आना चाहिए, नंबर चार जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है कॉन्फिडेंस। कोई ज़रूरी नहीं कि आप सबको, आपको सब ताइक्वांडो का हर एक चीज़ जो भी करिकुलम में एक्टिविटीज़ जो होती हैं सारी एक्टिविटीज़ अगर आपको आता भी है, धीरे धीरे करके कर लेते हैं तो, लेकिन आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं वो चीज़ करने का, तो आप एग्ज़ाम में बैठ नहीं सकते। तो चूँकि सब कुछ तो था मेरे पास, अटेंडेंस भी था, बाद में मैंने चेक किया, मुझे लग रहा था अटेंडेंस कम होगा, लेकिन अटेंडेंस के लिए कार्ड होता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, इस कार्ड को आप देख करके आप पंच मार देते हैं एवरीडे। पुराने ज़माने में भी ऐसे लोग अटेंडेंस दिया करते थे, किसी कंपनी में काम करने जाते थे, उनके नाम का एक कार्ड होता था, उसको पंच मारते थे, पंच मार के एक जगह जमा कर देते थे। बाद में मैनेजर उसी को पंच काउंट करता था कि महीने में कौन कितने दिन आया कितने दिन गया है। तो हमारे अटेंडेंस शीट पे भी इस तरह से ताइक्वांडो क्लास में पंच लगता है। तो मेरा जो है अटेंडेंस तो सही था। तो उसमें जो सबसे मुश्किल काम था मेरे लिए वो है फॉर्म। फॉर्म के लिए बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस नहीं था मैं, ओवरऑल मैं कॉन्फिडेंस में नहीं था, क्योंकि मैं पिछले पंद्रह दिन से गया ही नहीं था, तो इसलिए मैं बहुत डिसाइड कर लिया था मुझे जाना ही नहीं टेस्ट करने। तो हुआ क्या कि एक दिन पहले मुझे एक क्लास लेने जाना था, जैसे कि कल टेस्ट है तो एक दिन पहले मैं गया था टेस्ट टेस्ट लेने, रेगुलर क्लास लेने। तो उस जब भी आपको टेस्ट देना होता है तो आपको एक फॉर्म भरना होता है कि भैया देखो आप एक रजिस्ट्रेशन का फॉर्म भर दो ताकि लोगों को पता चल जाए कि आप रेगुलरली तो आते हो लेकिन टेस्ट तुम देने जा रहे हो। अगर फॉर्म नहीं भरोगे तो इसका मतलब आप टेस्ट सिर्फ दो दे रहे हो, आप रजिस्ट्रेशन अगर आपका फॉर्म नहीं भरोगे तो आपको मान लिया जाएगा आप टेस्ट में नहीं आ रहे हैं। तो मैं यही सोच के सोच लिया था कि चलो टेस्ट का फॉर्म नहीं भरेंगे। फिर क्या था, उसके बाद मेरी वाइफ ने कहा नहीं तुम जाओ जाओ टेस्ट दो, जाओ टेस्ट दो, जाओ टेस्ट दो। मैंने उसके बाद को कभी सीरियसली लिया ही नहीं, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे मेरे अंदर कॉन्फिडेंस ही नहीं तो मैं क्यों जाऊँ। तो फ़िलहाल क्या हुआ था, एक दिन पहले मैं क्लास लेने गया तो मेरे साथ अन्या भी गई थी। हम अन्या का दोनों का क्लास लगभग एक दिन होता है। तो अन्या पहले क्लास लेती है, उसके बाद मैं। तो जब अपना क्लास ले लिया, जब मेरा नंबर आया तो अन्या मेरे पास आई कि जाओ फॉर्म भर दो, जाओ फॉर्म भर दो, रजिस्ट्रेशन का फॉर्म भर दो। मुझे लगा ऐसे ऐसे कह रही है, बच्चों का कौन सुनता है, मैंने इग्नोर कर दिया। कहता नहीं डैडी फॉर्म भरो, फॉर्म भरो, मैं तुम्हारे साथ साथ में हम टेस्ट लेंगे, साथ में टेस्ट लेंगे तो अच्छा रहेगा, फैमिली टुगेदर, पता नहीं कौन कौन से अंग्रेजी बोल बोल के मुझे ब्लैकमेल कर रही थी कि हम जो है साथ में टेस्ट करेंगे और हम साथ में फ़ोटो खींचेंगे, साथ में वीडियो बनाएंगे वगैरह वगैरह। फिर मुझे लगा कि इतना ज़्यादा ये मुझे प्रेस क्यों कर रही है कि मैं फॉर्म भरूँ। मैंने उसको बोला कि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, इसलिए मैं भर नहीं रहा हूँ। फिर अन्या ने बोला कि ऐसा कोई बात नहीं, यहाँ पे सबको पास करते हैं, किसी को FAIL नहीं करते, सिर्फ जब जिस दिन जो है ब्लैक बेल्ट मिलना होता है उसी दिन FAIL करते हैं, बाकी दिन FAIL नहीं करते, और आपको तो कतई नहीं FAIL करेंगे, पेरेंट्स को कभी नहीं FAIL करते, आप टेंशन ना लो, आप जाओ। हम कहा वो सब सही है, लेकिन मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं, वो कहाँ से आएगा। मेरे पास कॉन्फिडेंस का मतलब वो जो एक फॉर्म होता है, सर्टेन स्टेप डांस टाइप का एक फॉर्म होता है, वो करना मेरे पास कॉन्फिडेंस नहीं था। तो उसने कहा कि अगर फॉर्म में अगर आपको जीरो भी मिल जाता है तब भी आप पास हो जाएंगे। हमका बात तो तुम्हारी सही है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि थोड़ा जड़ मजबूत करने के लिए एक बार रुक जाते हैं तो क्या फ़र्क पड़ता है। उसने कहा नहीं, जब तक आप फॉर्म नहीं भरोगे तब तक मैं यहाँ से जाऊँगी ही नहीं। तो फिर मुझे लगा कि अरे चलो मेरी बिटिया है, मेरे साथ टेस्ट देना चाहती है, चलो मैं फॉर्म भर देता हूँ, भरने में क्या जाता है, बाद में हम नहीं आएंगे तो कोई टेंशन ही नहीं है। फॉर्म भैया हम भर दिए, फॉर्म भर के ले आए। और फिर घर आके मैंने विभा को बताया, कहा देखो तुम्हारी बिटिया ने आज हमको कितना blackmail, emotional emotional damage, emotional blackmail कर करके, इमोशनल ब्लैकमेल करके हमको फॉर्म भरवा दिया, लेकिन मैं जाऊंगा नहीं। फिर बाद में क्या हुआ, बाद में पता चला कि मम्मी और बेटी दोनों ने मिल करके ऐसा प्लान किया था। मम्मी ने अन्या को बोल के आई थी कि आज डैडी का फॉर्म भरवा के तभी आना, नहीं तो मत आना। तो पता लगा कि हम दोनों के प्लान का शिकार हो गया मैं, इस वजह से मुझे फॉर्म भरना पड़ा। ओके, अब बारी आई टेस्ट की। अगले दिन टेस्ट, हमने कहा ये भगवान अब क्या होगा। फिर उन्होंने मुझे स्टेमिना के लिए मुझे पचास पुशअप किया करवाया, जो कि मैंने ऐसे तैसे कर लिया। फिर पचास पचास उन्होंने सेटअप करवाया, वो भी मैंने ऐसे तैसे कर लिया। सिटअप जनरली मैं थर्टी ही करता हूँ, लेकिन एग्ज़ाम में जो है जानते हैं ना, कभी कभी पढ़ के आया कुछ और एग्ज़ाम में आ गया कुछ। तो हमने एग्ज़ाम में, हम तो रोज़ पढ़ के तीस गए थे, तीन सिटअप, और पता लगा कि एग्ज़ाम में आ गया पचास सिटअप, तो हमको पचास सिटअप ऐसे तैसे करके हमने पास हो गए। और जब भी आपको ब्राउन बेल्ट मिलता है तो आपको मिलता है इस तरह से मेडल भी, इस तरह से आपको आ, क्या बोलते हैं इसको, तमगा, तमगा भी देते हैं। तो जनरली क्या होता है कि जब आप एक बार आ, सुप ग्रीन ग्रीन पे जाते हो तब मिलता है, उसके बाद ब्राउन पे जाते हो तब मिलता है, ब्राउन के बाद अब सीधा ब्लैक पे मिलेगा हमको तमगा। तो इस तरह से हमको तमगा मिल गया। मेरी बिटिया सिंगल ब्लैक ब्लैक बेल्ट है, उसको सिंगल स्टार था तो उसको अब डबल स्टार उसको मिल गया, तो वो भी पास हो गई।
और अंत में बेल्ट बदलने का जो प्रथा है वो बहुत ही इमोशनल है, आप कह सकते हैं। ठीक उसी तरह से जैसे जो है आर्मी में लोगों को बैच जो है पहनाते हैं, वो वाली फीलिंग आती है। तो इस प्रथा में क्या होता है कि आपका जो पुराना वाला बेल्ट होता है वो आपके घर का कोई भी मेंबर उसको आपके कमर से निकालेगा और फिर आपका मास्टर जो है नया वाला बेल्ट अपने हाथ से पहनाएगा, और उसको आप अपने हाथ से नहीं पहन सकते। तो ये इस प्रकार की कुछ फीलिंग ऐसा ही होता है जैसे जो है एक आर्मी को जो है बैच पहनाया जाता है। तो बड़ा ही सुखद अनुभव होता है उस समय। तो इस तरह से हमको मिल गया ब्राउन बेल्ट। इसके बाद हमको मिलेगा सुपर ब्राउन बेल्ट। तो इस तरह से हम दोनों ने मिल करके ताइक्वांडो का परीक्षा पास कर लिया। Bye bye.